पैरों में सालों साल से जमी मैल, कालेपन, गंदगी, बदबू इन सब को साफ करके आपके पैरों की रंगत को बिल्कुल गोरा कर देगा आज का मेरा ये असान सा तरीका आज आपको फॉलो करने हैं सिरफ चार स्टेप इसके बाद आपको किसी भी सलून में जाके पैडिक्यूर करवाने की तो एटलीस जुरत पड़ेगी नहीं क्योंकि आपके पैर इतने जादा सुन्दर हो जाएंगे कि लोग बलकि आप से पूशन लगेंगे कि आप अपने पैरों का ध्यान कैसे रखते हैं बहुत सारे लोग, in fact, मैं खुद भी, जब हम घर से बाहर जाते हैं तो हम अपने फेस का ध्यान तो बहुत रखते हैं फेस पे दुनिया जान की क्रीम्स एप्लाए करते हैं, बहुत तरह के ट्रीटमेंट लेते हैं लेकिन अपने पैरों को, बिचानों को भूल जाते हैं और पैरों की याद कव आती है, जब किसी शोरूम में हम गर्ल्स जब चपल पसंद करने जाती हैं और चपल पहनने के बाद बहुत शर्मिंद्गी फील होती है, क्योंकि पैर एक्दम काले होते हैं इन फाक्ट मेरा ये पैडिक्योर बॉइस भी कर सकते हैं, उनको भी तो हग बनते हैं अपने पैरों को खुबसूरत बनाने का सारी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, चलिए, जानते हैं, इन स्टेप्स को फॉलो करने के लिए हमें किन-किन चीजों की जुरुत है सबसे पहले पैडिक्योर को स्टार्ट करने से पहले हमें क्लिंजिंग करनी है, यानि अपने पैरों को क्लीन करना है इसके लिए आप छोटा सा टब ले लीजे, उसमें आप गरम पानी डालने के बाद आप इसमें एक चम्मच बेकिंग सोडा, यानि मीठा सोडा और साथ में तीन चम्मच नमक डाल लीजे साथ में आप इसमें थोड़ा सा शेंपू भी आट कर लीजे और उसको अच्छे से हातों से मिला कर जाग बना लीजे अपने पैरों को कम से कम आप इसमें 10 मिनट के लिए डिप करिए क्योंकि जो बेकिंग सोटा होता है वो आपके पैरों की सारी टैनिंग को बहुत बढ़िया तरीके से रिमूव करता है और नमक आपकी जितनी भी काली स्किन हो गई है उसको हटा कर आपके स्किन के टेक्शर को सुधारता है बेसिकरी के दोनों जो हैं, आपके पैरों की सारी जो इतनी भी कालक और गंदी की जमिय है ना, उनको इत्दम से मैल को निकाल देगा तो आप इसको 10 मिनट के डिप करें, उसके बाद आप अपने पैरों को पोंच लें आप बारी आती है फूट स्क्रबिंग की, फूट स्क्रबिंग के लिए हमें बनाना कैसे है, पहले आपको एक खाली कटोरी लेनी है उसमें डालना है आपने दो चम्मच लेमन जूस, एक चम्मच चीनी और दो चम्मच हानी, इन तीनों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए मिक्स करने के बाद अपने पैरों पर अच्छे से इसको रब करिए, कम से कम 2-3 मिनट तक पैरों को अच्छे से रगडने के बाद आप इस तरह का ए प्यूमिक स्टोन ले लीजिए प्यूमिक स्टोन पत्थर वाला आपको एजिली कहीं भी मार्केट से मिल जाएगा उससे अपनी एडियों को और अपने पूरे पैरों पर अच्छे से रब करिए क्योंकि छोटा सा प्यूमिक स्टोन बड़े से बड़े स्क्रबर का काम करता है यह आपकी सारी डेड लेर को निकाल देगा और आपके पैरों को बहुत सॉफ्ट बना देगा स्क्रब करने के बाद अब हम बनाएंगे इसका पैक बेफिकर रहे हैं यह वाली चीज़ें आपको रोजाना फॉलो नहीं करनी फुट वाइटनिंग पैक को बनाने के लिए हमें चाहिए चार चम्मच बेसन दो चम्मच दई, हाफ चम्मच लिमन जूस और साथ में इसमें एट करना है लाल मसूर दाल का दो चम्मच पाउडर लाल मसूर दाल जो हम घर में बनाते हैं सराकी होती है इसको आप ग्राइंडर में ग्राइंड कर लिजिए और उसका दो चम्मच इस पैक में एट कर लिजिए अब इस पैक को अच्छे से मिक्स करके अपने पूरे पैरो पर अच्छे से लगा दीजिए पैर जब सूख जाएं अच्छे से जब ये पैक सूख जाएं तो पानी की सहायता से इसको धो दीजेए धोने के बाद अब बारी आती है हमारे last step की last step में आपको कोई जादा चीजें apply नहीं करनी इसके लिए बस आपको एक छोटी सी डब्बी लेनी है डब्बी में आपने एक चमश वैसलीन डालना है और उसमें डालना है आधा लिमन इनको अच्छे से mix करना है और container में store करके रात को सोने से पहले आप इस moisturizer को daily apply करें और उपर से socks पहन लें आदे घंटा socks पहने उसके बाद उतार कर सो जाएं आपके पैर मजाल है कि कितनी भी गर्मी हो फट जाएं कितनी भी दरारे होंगी वो भर जाएंगी आपके skin कितनी काली होगी जूरी आ चुकी होगी पैरों पे वो भी दूर हो जाएगी क्योंकि नीमुच होता है आपके skin lightening और brightening का काम करता है और vastine आपकी पुरानी से पुरानी पड़ी हुई दरारों को बहुत जल्दी हील करता है vastine आपने कौन सा लेना है petroleum jelly वाला तो बस इन चार steps को follow करें और अपने पैरों को अपने face जैसा खुबसूरत मनाएं और ऐसी ही मेरी videos को बहुत सारा प्यार दें कैसे करेंगे लाइक और कमेंट करके मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में बाई टेक केर और स्टे हिल्दी लव यू ओल